Hello everyone, welcome back to our channel Bond with Kids. आज हम इस वीडियो में बहुत सारी यूकेजी की वर्कशीट्स देखने वाले हैं। सबसे पहले आपको ये दिख रही होगी, ये यूकेजी की वर्कशीट है ईवीएस की। Then हम इंग्लिश देखेंगे, उसके बाद हम हिंदी भी देखेंगे और फिर अगेन एक इंग्लिश की वर्कशीट है। Then we have maths worksheet also. तो ऐसे बहुत सारी वर्कशीट्स मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो I hope video आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। uh, हो सकता है थोड़ा लेंदी हो, बट इसमें मैंने बहुत सारी वर्कशीट्स आपके साथ शेयर की है। ये एक वर्कशीट्स का कॉम्बो हो सकता है। इस टाइप की वर्कशीट्स आप बना सकते हैं, बना के रख सकते हैं, बहुत सारी एक फ़ाइल में एक फ़ाइल मेंटेन कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए। और जब भी उनको प्रैक्टिस करानी हो आप एक शीट ऐसे निकाल सकते हैं। तो let's start the video. ये जो भी वर्कशीट्स में आप क्वेश्चन देख रहे हैं, एक्चुअली ये स्कूल के ही ओरिजिनल पेपर्स हैं मेरे बेटे के। तो आप इनसे हेल्प लेके वर्कशीट फ्रेम कर सकते हैं। जैसे देखिए colour the rainbow, first question है, यूकेजी के बच्चे हैं तो बच्चों को कलरिंग बहुत पसंद होती है, जैसे कि आप सभी को पता है। तो फर्स्ट ही क्वेश्चन है कि जिसमें रेनबोज के कलर को उन्हें करना है, रेनबो की पिक्चर है उसमें कलर्स फिल करने हैं। सेकंड आप देखिए सर्किल द विंटर क्लोथ्स। तो बहुत सारी पिक्चर्स हैं, सारे ही क्लोथ्स हैं, बट जो विंटर क्लोथ्स हैं उनको सिर्फ वही सर्किल आउट करने हैं। तो इस तरीके से, ओके। तो यहाँ पे जैसे ये जो भी ड्रेसेस हैं, स्वेटर्स हैं, जैकेट्स हैं, मफलर हैं, इन सभी को आपको इनको सर्किल कर देना है। ओके, then कुछ और क्वेश्चंस भी हैं इसी वर्कशीट में, हम वो भी डिस्कस करते हैं। Draw a line from the picture to the senses, मतलब यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं और उनको सेंस आप कौन से सेंस ऑर्गन से करोगे। जैसे आई है, उसको हम बुक जो है वो आई के हेल्प से दिखेगी, फ्लावर की स्मेल आप नोज से कर सकते हैं, खाने की चीज़ के लिए हमें टंग एंड हीट है उसको महसूस करने के लिए हैंड एंड ईयर से आप जो फ़ोन है उसकी रिंग सुन सकते हैं, इस तरीके से। नेक्स्ट आप देखिए circle the human body parts, इसमें से जो ह्यूमन बॉडी पार्ट्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना है एंड then circle उन्हें कर देना है इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये तो फुटबॉल है, then book है, रिंग है, तो ये तो ह्यूमन बॉडी पार्ट है नहीं, तो जो है वो करने हैं। तो इस तरीके से बच्चों को बहुत ही इजी वे में समझाया गया है, सिखाया गया है कि कैसे वो एक जान पहचान कर सकते हैं अपनी बॉडी पार्ट से और सेंस ऑर्गन से। तो ये ईवीएस की वर्कशीट थी। Now move to the second worksheet. ये हमें इंग्लिश की वर्कशीट है हमारी, ठीक है। तो इस इंग्लिश की वर्कशीट में फर्स्ट क्वेश्चन है राइट कर्सिव। तो ये सबसे पहले की वर्कशीट नहीं है कि आपको लगे कि यूकेजी में एंटर होते ही पहले वाली वर्कशीट में ही कर्सिव कैसे दे देंगे, नहीं, पहले की नहीं है ये। जब उनके सेकंड या थर्ड मतलब आप मान सकते हैं कि हाफ ईयरलीज तक, हाफ ईयरलीज की वर्कशीट है ये, ठीक है। तो उसके बाद जब उन्हें कर्सिव सिखा दी जाती है तब उनसे कर्सिव के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ए टू एफ ही इस वाले जो पोर्शन है उसमें ए टू एफ आएगा, फिर आगे उनको जो आएंगे पीटीज उसमें आगे वाले चार अल्फ़ाबेट या पांच अल्फ़ाबेट जो सिखाते हैं वो आएगा। तो इस तरीके से, ठीक है। तो ये कर्सिव लिखने की कोशिश की गई है। Then write the missing vowel to complete the word. इस तरीके की वर्कशीट आती ही है, जैसा कि हमें पता है यहाँ बच्चों को वाउल फिल करने हैं ताकि जो वर्ड है वो कंप्लीट हो सके। तो पी, ये एक, एक पिक्चर दी हुई है, ठीक है। तो बच्चों को पता है ये पेन की पिक्चर है, उस पिक्चर की हेल्प से उन्हें वाउल फिल करना है। पिक्चर के साथ ही यूकेजी में ज़्यादातर क्वेश्चंस होते हैं क्योंकि बच्चों को बहुत ज़्यादा रीडिंग इसमें नहीं आती है, तो पिक्चर की हेल्प से बच्चे आइडेंटिफाई करते हैं, then उस वर्ड का साउंड क्रिएट करते हैं एंड फिर वो जो वाउल है उसे फिल करते हैं। तो आपने देखा यहाँ पे पी ई एन पेन हो गया, बी ओ एक्स बॉक्स हो गया, सी ए टी कैट हो गया। इस तरीके से सारे जो पिक्चर्स हैं उनकी हेल्प से ही बच्चों ने वाउल्स फिल किए हैं। नेक्स्ट है circle the images with start with letter B. Letter B से जो इमेजेस स्टार्ट होंगे, अगेन पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत सारी पिक्चर्स हैं, पर बच्चों को पता होना चाहिए कि जैसे ये बनाना है, कैट है, डॉग है, ठीक है, ये बटरफ्लाई है, बस है एंड एप्पल है। तो जैसे जैसे वो बोलते हैं उन्हें पता चलता है कि जो भी साउंड बी से शुरू हो रहा है किसी भी ऑब्जेक्ट का, जैसे बनाना, तो B for banana, B for butterfly, B for bus, तो वो उन्होंने सर्किल करनी है, बाकी नहीं करना है। तो हो सकता है एक वर्कशीट में आप उन्हें बी दे दीजिए, नेक्स्ट वर्कशीट में आप उन्हें कोई दूसरा लेटर दे सकते हैं। Again see some more questions from the same worksheet. Again इसमें आपने देखा match the big letters to its corresponding small letters, ठीक है। तो बच्चों को ये इतना रीडिंग नहीं करनी आएगी, डेफिनेटली उन्हें टीचर्स गाइड करते हैं, ओके। और उन्हें सिर्फ मैच भी समझ में आता है कि हमें मैच करना है स्मॉल के लेटर्स को उनके जो कैपिटल है उनके साथ। तो ये मैचिंग आपने देखा, ये मैच बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। Write the missing letter, again एक जो मिसिंग लेटर है वो यहाँ पे फिल करना है, बट इसमें वाउल नहीं है, फर्स्ट लेटर फिल करना है with the help of a picture. Picture को बच्चे देख रहे हैं और उसी की हेल्प से, जैसे सी ए टी कैट है तो पहले उन्होंने सी फिल किया, then F, then H, then B, E, A, इस तरीके से जैसे जो भी स्पेलिंग है उसका फर्स्ट लेटर उन्होंने फिल कर दिया, ठीक है। राइट the vowels, again बच्चों को वाउल्स लिखने हैं, कैपिटल एंड स्मॉल दोनों में वाउल उन्होंने फिल करने हैं। जैसे ए ई आई ओ यू, ये हमारे वाउल्स होते हैं, तो उन्होंने ऐसे वाउल्स फिल करने हैं। Next we have the Hindi worksheet. अब हमें हिंदी की जो वर्कशीट है उसमें क्वेश्चंस जो हैं वो देखने हैं।
तो देखिए, आ की मात्रा वाले शब्दों को पहचान कर गोला करें। तो इतनी रीडिंग तो बच्चों को नहीं आती है, बट उन्हें थोड़ा सा समझ में आता है कि आ वाले जो हैं, आ लिखा हुआ है यहाँ पे, और उनको गाइड किया जाता है कि फर्स्ट क्वेश्चन में आ की मात्रा वाले जो शब्द हैं उन्हें गोला करना है। ठीक है, तो ये यहाँ पे वो ये देख के भी पहचान जाते हैं कि इसका मतलब है आ वाले शब्द। तो आ वाले शब्द कौन से हैं? पल है, उसमें आ की डंडी है नहीं, दाना में है, जल में नहीं है, काला में है, गाना में है, तारा में है, गाला में है, राधा में है, खाना में है। आ की जो जो मात्राएं वाले शब्द हैं उन्होंने उसको गोला करना है। नेक्स्ट है, ऐसे अंक तक लिखें। तो यूकेजी में डेफिनेटली बच्चों को अ से लेके अ तक ये जो है ए आ ई ई ये लिखने आने ही चाहिए और आते ही हैं बच्चों को, ये तो बार बार उन्हें सिखाए जाते हैं, हर वर्कशीट में ये क्वेश्चन होता है। नेक्स्ट एक बहुत ही सिंपल सुलेख का क्वेश्चन होता है कि सुलेख करो ताकि राइटिंग बच्चों की अच्छी हो सके, उन्हें प्रॉपर वे में लिखना आ सके। ठीक है, सुलेख होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसमें क्या करना है, अक्षर को देखकर चित्र से मिलान करें। तो सिंपल है, जैसे इंग्लिश में था वैसे ही इसमें है, ड्राइंग देखनी है, बट यहाँ पे हिंदी के साथ उन्हें मैच करना है। अक्षर को देखकर चित्र से मिलान करने का मतलब है ये जैसे छाता है सो छ, बस है ब, धनुष है ध, ठीक है, घड़ी है ग, घ, कलम है क, इस तरीके से मैच कर देना है। अगेन देखिए आप चित्र पहचान कर पहला अक्षर लिखिए। अब चित्र को पहचानना है और पहला अक्षर लिखना है। यहाँ पे जो पहले अक्षर के साथ मैच करना था, अब यहाँ पे पहला अक्षर हमें लिखना है। ठीक है, जैसे पतंग है, ठीक है, तो पतंग का पहला अक्षर क्या होता है, प, तो देख के यहाँ प लिखा। झंडा है तो झ, चम्मच है तो च, फ, फल है तो फ, नल है तो न, इस तरीके से उन्हें लिखना है। तो ये हो गई हमारी हिंदी की worksheet. Now we have a maths worksheet. तो मैथ्स वर्कशीट आपको यहाँ पे जैसे दिख रही होगी, write down the number names eleven to twenty. Eleven to twenty जो है वो नंबर नेम्स बच्चों को लिखने हैं। जैसे वन टू टेन पहले बच्चों को दे दिया है, अभी इलेवन टू ट्वेंटी का दिया है तो वो लिखना है बच्चों को उसके स्पेलिंग्स। तो वर्ड नेम, ठीक है, नंबर नेम हमेशा ही आते हैं, हर वर्कशीट में आते हैं। ठीक है, उसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में दिया है टिक द लॉन्ग ऑब्जेक्ट. जो भी लॉन्ग ऑब्जेक्ट है, लंबा जो ऑब्जेक्ट है उसको टिक करना है। तो लंबा कौन सा है इन दोनों में से, ये है, इसमें ये है। इस तरीके से पहचान कर which is the longest object, उसको लॉन्गर कौन सा है दोनों में से, उस पर टिक लगाना है। अब इसमें क्या है, count the object and write the number in the box.
In each section tick the greater number and the cross the smaller number. तो इसको दो पार्ट्स में भी कर सकते हैं। ये हो सकता है बच्चों को बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कराई गई हो इस तरीके के क्वेश्चंस की, तो पूछेंगे नहीं, तो आप इसको दो सेक्शन में कर सकते हैं कि tick the greater number objects and cross the smaller, उसको अलग रखा और सबसे पहले सिर्फ यही क्वेश्चन रखा कि count and write the number of objects. तो जैसे बटरफ्लाई वन टू थ्री, तो थ्री, यहाँ भी बटरफ्लाई है बट टू, तो ग्रेटर कौन सा है ये, तो उसको टिक कर दिया, और स्मॉलर कौन सा है ये, तो उसको क्रॉस कर दिया। सिमिलरली बॉल्स के लिए करेंगे और ऐसे ही हमारे जो ये फ्रूट है उसके लिए करेंगे। तो जो ज़्यादा होंगे उसे टिक करेंगे और जो कम है उन्हें क्रॉस कर देंगे। इस तरीके की worksheet. Circle the objects that are open. अब ओपन एंड क्लोज का कॉन्सेप्ट आ गया है कि ओपन कौन सी है एंड क्लोज कौन सी है। तो ओपन ऑब्जेक्ट है इसमें से ये वाली बुक, ये विंडो एंड this gate, ठीक है, ये तीन ऑब्जेक्ट्स ओपन है and, uh, umbrella is also open, तो इसको भी टिक करना है। इस तरीके के क्वेश्चंस हो सकते हैं। नेक्स्ट है what comes before, तो पहले क्या आता है। बिफोर का मतलब ही पहले होता है। यूकेजी में पहले ही बॉक्स बनाया हुआ है क्योंकि इसी, अ, जो शीट होता है उसी में करना होता है बच्चों को। तो थर्टीन के पहले ट्वेल्व आ गया, अ, सिमिलरली एटीन के पहले, ट्वेंटी फाइव के पहले, ट्वेंटी सेवन के पहले, इस तरीके से उन्हें करना है। What comes after, next question है what comes after, तो आफ्टर वाला करना है, ठीक है। तो एटीन के बाद nineteen, twenty seven, twenty eight, sixty six, sixty seven, यहाँ पे फिफ्टी थ्री के बाद फिफ्टी फोर आना चाहिए था। तो ऐसी मिस्टेक्स भी होती हैं, ऐसा कुछ नहीं है। Then we have what comes between, तो बिटवीन वाला लिखना है। ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फाइव के बीच में twenty four, sixteen and eighteen के बीच में seventeen, forty three and forty five के बीच में forty four, thirty seven and thirty nine के बीच में थर्टी एट। ऐसे बहुत सारी वर्कशीट्स आप क्रिएट कर सकते हैं, बच्चों को बनाने के लिए आप दे सकते हैं। अब हम एक और क्वेश्चन देख लेते हैं जो इसी वर्कशीट का है। And, um, filling the blank, filling in the missing number, fill the missing number. इसमें से जो ब्लैंक होंगे, देखिए यहाँ इन्होंने लिखा हुआ है टू सिक्स लिखा है, एट लिखा है, बाकी कुछ ब्लैंक्स हैं। तो एक तरीके से ये वन टू फोर्टी एट की काउंटिंग है और काउंटिंग में कुछ तो इन्होंने लिखे हैं, कुछ नहीं लिखे हैं। तो जो नहीं लिखे हैं उनको लिखते हुए पूरी काउंटिंग को आपको कंप्लीट करना है। Next what we have, count the number of objects and write its number name. Count करना है पर one two three four five six seven eight, तो यहाँ एट नहीं लिखना है, नहीं, उसका नंबर नेम लिखना है। Count the number of objects and write its number name, number name लिख देना है यहाँ पे कि उसका क्या है। सिमिलरली ये बेल्स हो गई एंड कप्स हो गए, तो कितने कप हैं कितने बेल हैं।
काउंट करना है, देन नंबर नहीं, उसका नंबर नेम लिखना है। ठीक है, तो इस तरीके की वर्कशीट। तो आपको लग रहा होगा कि बच्चों के लिए कि ये हार्ड होंगे, उन कैसे इस क्वेश्चन को समझेंगे, तो हर क्वेश्चन को उन्हें एक एक बार गाइड किया जाता है। और जब नहीं समझ में आता है तो बच्चे मैम से भी पूछते हैं कि मैम इसमें क्या करना है। ठीक है, तो मैडम उन्हें गाइड करती है कि इसमें आपको काउंट करना है, देन नंबर नेम लिखना है, कितने ऑब्जेक्ट्स हैं। और क्लास में भी उन्हें बहुत सारी वर्कशीट्स की प्रैक्टिस पहले कराई जाती है। तो आई होप ये जो आज का वीडियो है ये डेफिनेटली आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। इसमें मैंने बहुत सारी वर्कशीट्स एक साथ आपके साथ शेयर की हैं। तो मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.